आज हम बनाएंगे चट्पन बनने वाली वेज चलाओं तो आएगे सीखते हैं सबसे पहले हम यहां पर राइस लेंगे और मैंने यहां पर 2 कप राइस लेंगे आप किसी भी ब्राइन के राइस यूज कर सकते हो अब हम राइस को दो तीन पानी से वाश करेंगे जब तक कि वह कोई तरह क्लीन ना हुजायए तो अब हम प्रैशर गूकर में तेल गरम करेंगे जब हमारा तेल गरम हो जाएगा तो हम उसमें तेजपतर डाल देंगे और मेथिदाना और जीरा. एडना ब्रान होने तक टेल में फ्राई करेंगे. तो हमारा मसाला प्राई हो जाएगा तो हम उसमें हरिमिज और लेसन के दालेएगा. इसे पी थोड़ा हिला लेगे. को अब के चींअ रिखें और इसमें पुड़ाओन लाक्ट जाया तो इसमें पहले ही सौल डाल डूंगी है कि अलाल दुगी इसे भी हिला लेंगे जो हमारा ये पूरा मसाला अच्छी तरह पक जाएगा तो हम इसमे अपनी टमैटो प्यूरी डालेंगे जो हम इसे बनाएगे इसे भी हम थोड़ा दो मिनट तक इसे पकने देंगे ताकि इसे ओल सेपरेट हो जाए अब हमें इसमें अपनी वेज़िस डालेंगे तो सबसे पहले मैं यहां मटर डाल दोंगी आपके जो भी अवैलेबल हो आप वो यह डाल सकते है और उसके बाद में पस थोड़ी सी शिम्ला विच भी थी तो मैं यह भी डाल दोंगी इसे थोड़ा स्टल कर लेंगे थोड़ी देर के लिए और नेक्स मैंने यहां पर डाले हाँ आपके बस कोई भी वेज़िस वो आप वो सब डाल सकते हैं और यहां मैं इसे मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर तक पका लेंगे और मैंने यहां पे सोरा चंग्स भी डालें न्यूट्री जिसे हम कहते है और अब हम इन सब भी वेज़िस को एक साथ पका लेंगे पांच बिट के लिए और जब हमारी वेज़िस सारी पक जाए तो हम उसके बाद इसमें गरा मसाला डालेंगे तो अब जब हमारी सारी वेज़िस हो गई है तो अब हम इसमें अपने सोक राइस डाल देंगे जो हमने धोके रखे थे अब जैसे कि मैंने आपे दो कप लिए तो चावल के तो अब मैं इसमें टोटा हाँ पप और वाटर डालूंगे आप अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं अब इसके बाद में इसके ऊपर थोड़ी सी कसूरी मेथी को स्प्रिंकल कर दोंगी और अब हम यहां कुकर का धकर लवा लेंगे और दो सीती आने तक इसे मीडियम फ्लेम में रखेंगे दो सीती आने के बाद हमाळे चाओल भुकर मेर डाल हुआ है एस बाद में राखेंग ए रखेंगे पैस हमे मेरे उ अ क्ग्रीं से च्पेंज च्बग किस आजा तक female pH रखेंगे झाल झाल झाल